नमस्कार दोस्तों वेलकम टो आवर चैनल दोस्तों आज बात करते तुर्की और इंडिया की करेंट सिचुएशन रिलेशन को लेकर दोस्तों कहते हैं कि वैसे ही मदुमक्की के छत्री पर हाथ नहीं डलना चाहिए और अगर अपने हाथ डाल दी तो उसके अंजाम भुगतने के लिए आपको तयार रहना चाहिए कुछ ऐसा ही हो रहा है तुर्की के साथ कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान पूरी दुनिया पर अलग थलक पर चुका है अब तो पाकिस्तन की प्राइम मिनिस्टर को भी यह एहसास हो चुका है कि कि किस तरीके से भारत ने उन्हें जनरल एसेंबली में कश्मीर का मुद्दा उच्छा ला था और इसके बाद भारत के प्राइम मिनिस्टर ने भी इनका यह एहसान चुकाने का ठान लिया है तुर्की की तिन परोसित साइप्राज आर्मेनिया और ग्रीज के राष्ट्राद्दक्सों के साथ मुलाकात करके प्राइम मिनिस्टर ने यह साप कर दिया है कि अब तुर्की को भी उन्हीं की भाषा में जवाब दिया जाएगा दर असल इन तीनों देशों के साथ तुर्की की विवाद चल रहा है बलकि साइप्रास के कुछ हिस्सों में तो तुर्की जबरदस्ती कबज़ा भी करके भारत ने कुटनोयतिक और आर्थिक दोनों मुर्चे पर तुर्की को सबक सिखाने का ठान लिया है और इसी के मद्दे नजर भारत ने तुर्की के साथ 230 अरब डॉलर का एक समझोते को होल्ड पर रख दिया है दरसल इंडियन ने भी किस जरूरी एक वर्शी बनाने के अलाबा तो भारत ने इस डिल को होल्ड पर रखने का फैसला कर लिया है जिसके आगे जाकर तुर्की को 230 अरब डॉलर का भारी भर कम नुक्सान उठाना पर सकता है अब तो तुर्की के लोकल मेडिया और डिफेंस कंपनी भी उनकी प्रेसिडेंट की अलोचना करने लग ग तरीके से भारत के इंटर्डनल मेटर पर टांग अरतार रहेगा तो भारत बाध़ु हो जाएगा तुर्की को और बी करें और करारा जबाब देने के लिए तो दोस्तों आगे देखते हैं कि ह야 वी कि यह मसवा कहां तक जाते हैं के तुरक्य आगे भी पाकिस्profits का इसी तरीवें सपपेट करता है या पिर भारत के दाउन की स्थेप के बाद उसका रूख थोड़ सा नर्मी उसके रूख में तुरूस सा नर्मी ऐगए तो आगे जा कर और कि सरकार नहीं यहां परसत्ता पर मोदी बैटा हुआ है और यह जैसे को तैसा पर जवाब देने में बहुत माहिर तो दोस्तों यह अपटेट यहां तक की रहेगा आगे भी इसी इस से रिलेटेट कोई भी न्यूस अगर आगे भी आएगा तो मैं आपके लिए एक और कार गुडबाए.